असलाम लेकुम एविवाइन माइने में समरसाद और यूर वचिंग दी आर्टिस्टिक समरसाद चैनल आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी और गैनिक मास्क के बारे में पॉलूटेट इंवायरमेंट की वज़े से हमारी स्किन में बहुत साइए प्रब्लम्स होती है जिन में से मेजर प्रब्लम्स है इस वीडियो में थ्रो हमारी ओर्गैनिक मास्ट तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं तो जी फर्स प्रोड़क मुझे सैंड किया था एहस वालों ने इनका 3-in-1 मास्स कर वाश है आप इसके पाउडर जो है वह आप फेस वाश में भी यूज़ कर सकते हैं इनके तीनों प्रोड़क्स की फ्रेगरंस बहुत है मैं आपको टोटली रिकमेंड करूंगी कि जरूर पर्चेस करें और रिजल्ट भी बहुत ऑसम है मैं यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले एचेस का गलो इसप्रे लगा कर दिखा रही हूँ इनका गलो इसप्रे बहुत ही ऑसम है यह आपकी स्किन को देता है हाइडरेटिंग लोक और आप है इसे मॉर्णि में भी लगा सकते हैं और आफ में सोने से पहले भी लगा सकते पर उसके बाद जो इनका ग्लो इस्प्रेय था वो मैं इस मिक्शर है वो मैं इस पाउडर में मिक्स कर दूँगी अच्छे तरीखे से एंदें फिर मैं आपको फेस पर लगा कर दिखाऊंगी यहां पर मैंने थोड़ा सा एचेस का ग्लो इस्प्रेय में ज्यादा डाल दिया ह घर में अगर आपके बाद आपकी चोटी मेहन हो या आपकी ममा हो तो आप उन्हें दिन दिन लगाने के लिए कोई ऐसी परिशानी की बात नहीं है एचेस ग्लो इस्प्रेय और एचेस थ्री इंड वन को मिक्स करने के बाद हमारा मास्क हो गया है यहां पर रेड़ी अब आप अच्छे तरीखा से जो आपने और गैनिकस मास्क तायार किया था वो आप अच्छे तरीखा से अपने फेस पर लगा लें और आप अपनी नेक को मत भूलिएगा, मैं बहुत सी लड़कियों को देखती हूँ कि वो दुनिया जहान का काम करवा लेती हैं, अपने फेस पर पर अपनी नेक को भूल जाती हैं, तो प्लीज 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 नेक को ना भूलें और अपनी नेक पर भी अच्छे तरीकर से और अपनी नेक मास को लगाएं, और 10 मिनिट्स वेट करने के बाद आपको अपना मूद होना नहीं है, बलके आपको क्या करना है, 10 मिनिट्स वेट करने के बाद आपका और अपका और अपना मास ट्राय हो जाए, फिर आपको हलके हलके से स्क्रब करना है, और इसकी फ्रेग को बताईएगा कि आप लोग इसकी फ्रेग्रेंस कैसी लगी क्योंकि इसके रिजर्ट भी बहुत आश्म है और फ्रेग्रेंस भी बहुत इच्छी है अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट और्गैनिक मास्क की तरफ जो के है बहुत अमेजिंग और यह है डॉक्टर रोमिया का स और भी बहुत ऑसम आते हैं तो इसलिए मैं यहां पर सबसे पहले स्क्रब करूंगी एंदेन स्क्रब के बाद मैं सेवन बेरीज मट मास्क आपको अप्लाई करके दिखाऊंगी और इसके रिजल्ट दिखाऊंगी डॉक्टर रोमिया का और गैनिक मौरक्कन और गनाइज स् आपको इसे 2-4 मिनस मसाज करना है और फिर रिमूफ कर देना है रिमूफ करने के बाद आपको एप्लाई करना है रॉक्टर रोमिया का सेवन बेरी मट मास्क यह भी बहुत आसम है और गैनिक सेवन बेरी मट मास्क आपकी स्किन से इंप्रिटी इसको रिमूफ करता है और आ आपकी स्किन पे बेस्ट रिजर्ट देगा मट माक्स अपलाय करने के बाद फिर आप लोग को वेट करना है 20 मिनर्स 20 मिनर्स के बाद अच्छे तरीका से अपना फेस वाश कर लेना है आप देख सकते हैं अच्छे रिजर्ट मेरी स्किन बहुता सा हाइड्रेटिंग हो गई है और लार्ज पोर्स की प्रब्लम भी रिमूफ हो गई है तोई इन वीक अच्छे रिजर्ट के लिए यूज़ करें अब बारी है औरियर की टू इन वन ग्लोइंग मास अन स्क्रब की तो मैं आपको दिख है तो आप इसमें मिल्क यूज़ कर सकते हैं यह आपकी चोईस पर है मैं यहाँ पर जो हूँ वो एचस बेंड का ग्लोइ स्प्रे यूज़ कर रही हो क्योंकि यह बेस्ट है मेरी स्किन के लिए और आप देख सकते हैं कि मिक्शर रेडी हो गया है अब आप इसे अपने स्क जिन से ब्लेक और वाइट हैर्स की प्रॉब्रम्स को रिमूफ करता है हाइपर पिग्मेंटेशन की प्रॉब्रम्स को रिमूफ करता है और सबसे बड़ी बात जो हमारी स्किन पर संटैन हो जाता है हमारी स्किन अनिम टोन हो जाती है उसे रिमूफ करता है यहाँ पर आप भी रिजल्ट देख सकते हैं और अगर आपको और भी ज़दा बेस्ट रिजल्ट चाहिए है तो टॉइस इन वीक और ये ब्रेंड के और गैनिक मास्क को ज़रूर यूज़ करें और इसकी एक्सपारी डेट है जो के बहुत अच्छी बात है आप इसे ज़ल्दी यूज़ कर सकते हैं अब हम चलते हैं अपने नेक्स औरगैनिक मास्क की तरफ जो के है मिरिकल ग्लो का अगर मैं यहाँ बात करूँ पैकेजिंग की तो पैकेजिंग मिरिकल ग्लो की बहुत ही अच्छी है बलकि बहुत जादा ही अच्छी है पैकेजिंग आप यहां पर स्कीन पर देख सकते हैं हर चीज बहुत ही डिटेल में लिखी ही है अब हम चलते हैं प्रोडक्स की तरफ तो प्रोडक्स में सबसे पहले इनके पास है ब्राइटनिंग फेस एंड बॉरी मास्पेस 24 कारेट गोल सेरम 24 कारेट गोल सेरम मैंने प्रीवेस वीडियो में भी मैंना आपको लगा कर दिखाया है उसके बहुत ही अच्छे रिजर्ट्स हैं अब हम यहां पर चलते हैं और्गैनिक मास्की प्रेपरेशन की तरफ तो सबसे पहले यहां पर जरूरी है प्रेशन के लिए सबसे पहल यहां झोले स्केन, studyเด है उसके लिया होता है उसके बाराय प्रेशन के लिए और मैंने घ्मड़ राखना ए UP ama यहां यहां पर नहीं प्रतियों के लिए नहीं दाख माराइ जाए तुए भी झुवर न्यॉसस के प्रतिया तुनि यहां अगएं कर मुदा है यहां पर चृह हो गया है डैडी अब आपने और गयानिक मेरिकल ग्रो मास्क को अच्छे तरीह से अपने नेक पर अप्लाइप पर एपना है आपने 30 मिनट करने और अपना फेस व आपना तरीह भी नात्यान को पर पास जोएन कर लिया है और आपने इसमास को अपने बेहन यहां पर मेरी चोटी बहन भी आप लोग को हाई कह रही है और अब मैं आप भी वीडियो को एंड करती हूं लाइक करें शेयर और सब्सक्राब जरूर करें अल्ला हाफिज